हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस cardigan के नेक्स्ट पार्ट की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। जैसे आपको पता ही है वन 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 इसके सारे पार्ट मैंने आपके साथ शेयर किए हैं इस cardigan के। तो आज के पार्ट में आगे वाले दोनों पल्लों में मोढे की घटाई ऊपर और गले की कटाई और बुनाई हमने कैसे करनी है, ये सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। जैसे हमने पीछे वाले पार्ट में इसमें घटाई डाली थी पाँच तीन दो एक की, वैसे ही आगे के दोनों पल्लों में हमारी घटाई डलेगी, इधर भी इधर भी। बस फर्क क्या होता है, इधर वाली साइड हमारी सीधी तरफ से होगी और ये वाली साइड हमारी उल्टी तरफ से घटाई होगी। तो पहले हम कोई भी एक आप पार्ट उठा लीजिए और उस पर हमने घटाई डालना स्टार्ट कर देना है इसमें। तो इसमें पहले हमने क्या करना है, पहले पांच फंदों की घटाई डालनी है इस तरह से। और इसकी लेंथ, जितनी लेंथ आपने पीछे वाले पल्ले में डाली है उतनी ही लेंथ बिल्कुल आपने काउंट कर कर आगे वाले पार्ट में बना लेनी है। अब ये दो देखिए ऐसे फंदे लेंगे, दो का एक कर देंगे, एक फंदा ये वाला, एक फंदा ये वाला लेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। ये दो फंदों की कटाई होगी, देखिए ये एक, ये दो। अब फिर से एक फंदा ये वाला, एक ये वाला, पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, तीन फंदों की होगी। एक फंदा ये वाला, एक ये वाला, दो का एक करेंगे, चार फंदों की, एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे। ये टोटल हमने यहाँ पर अपने पांच फंदों की कटाई कर ली है। पांच फंदों की कटाई करने के बाद अब ये वाले फंदे हमारे ऐसे तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, बाकी की सारी रो अपने डिजाइन के अकॉर्डिंग हम आगे बना लेंगे। सीधी तरफ से पूरी रो बनाने के बाद अब हम उल्टी तरफ हैं, तो उल्टी तरफ से भी पूरी रो मैंने ये बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब इस लास्ट के फंदे को हमने ऐसे बिना बुने रख लेना है। अब सीधी तरफ से हमने अपने तीन फंदों की कटाई डालनी है, तो इन दो फंदों को ऐसे सिलाई में लेंगे, इस बिना बुने हुए फंदे को ऊपर से गिरा देंगे। ये एक फंदे की हो गई, एक फंदा ये वाला और एक ये वाला लेंगे, इन दोनों को भी दो का एक कर देंगे। फिर से एक फंदा ये वाला, एक ये वाला लेंगे, इन दोनों को दो का एक कर देंगे। तो ये टोटल हमारी तीन फंदों की कटाई करने के बाद अब धागा अपनी तरफ करते हुए हमने ये दो फंदे उल्टे बना लेने हैं और बाकी की रो पूरी डिजाइन के अकॉर्डिंग और सीधी और उल्टी तरफ से बना लेंगे। लास्ट का ये फंदा एक हम बिना बुने रख लेंगे। जैसे उल्टी तरफ से अब मैंने दिखाया है ना आपको सेम टू सेम, वैसे ही यहाँ तक फंदों को दो सीधे फंदे हम बनाएंगे उल्टी तरफ से। यहाँ पर ये एक, ये दो, दो सीधे फंदे बनाएंगे, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही रख लेंगे। तो पहले सीधी तरफ से रो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर उल्टी तरफ से।
अब सीधी तरफ़ से हमने दो फंदों की कटाई करनी है। पहले यहाँ पर पाँच की की, फिर तीन की, अब दो फंदों की कटाई करेंगे। तो इस बिना बुने हुए फंदे को पहले उठाकर ऊपर से गिरा देंगे, फिर एक फंदा ये वाला, एक ये वाला, इन दोनों को दो का एक कर देंगे। ये टोटल हमारी यहाँ पर दो फंदों की कटाई हो गई है। दो फंदों की कटाई करने के बाद अब बाकी की रो हम डिज़ाइन के अकॉर्डिंग सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाएँगे। और लास्ट में एक फंदा बिना बुने रख लेंगे, क्योंकि अब हमारी सिर्फ़ एक फंदे की यहाँ पर घटाई होगी। अब सीधी तरफ़ से हमने यहाँ पर सिर्फ़ अपनी एक फंदे की कटाई करनी है। इन दो फंदों को ऐसे सिलाई में लेंगे, इसे एक फंदे को ऊपर से गिरा देंगे इस तरह से, ठीक है। ये एक फंदे की कटाई कंप्लीट करने के बाद अब यहाँ पर लास्ट में हमारे डिज़ाइन का दो का एक होगा, इस तरह से दो का एक कर देंगे। अब हर बार हमारा इसी तरह से हमने गाइस यहाँ पर दो का एक करते हुए ये पूरी पत्ती हमारी जैसे चल रही है ना, वैसे ही चलाएँगे। तो यहाँ पर हमारी घटाई अब कंप्लीट हो गई है, देखिए इस तरह से। ये पूरा डिज़ाइन हमारा जिस तरह से चल रहा है सेम वैसे ही बनता जाएगा ये वाला, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर डिज़ाइन बिल्कुल आसानी से हमारा सेट हो गया है, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा है डिज़ाइन को, सेम टू सेम वैसे ही ये चलता जाएगा इधर वाली साइड। अब इसकी फ़र्स्ट रो जैसे हमारी डलेगी ना, तो फ़र्स्ट रो में हमारा हमारा यहाँ पर तीन फंदे ये सीधे बनाएँगे, दो का एक करेंगे, सेम टू सेम वैसे ही डलेगा ये वाला पोर्शन। यहाँ पर दो का एक करेंगे इस तरह से, धागा अपनी तरफ, फिर ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, फिर से दो का एक करते हुए ये पूरी रो हम यहाँ तक बना लेंगे। अब क्योंकि यहाँ से हमने अपनी गले की कटाई शुरू करनी है, ये दो फंदे उल्टे नहीं बनाएँगे, यहाँ तक हमने इस डिज़ाइन को बना लेना है। अब यहाँ पर लास्ट में मैंने ये डिज़ाइन पूरा कर लिया है, यहाँ पर जाली भी डाल ली है हमने और यहाँ पर दो का एक भी कर दिया है। अब यहाँ पर हमने गले वाला दो का एक करना है, तो इस फंदे को मैं यहाँ पर वापस ले लूँगी इस तरह से, ठीक है। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा ये वाला, एक ये वाला, इन दोनों को यहाँ पर दो का एक कर देंगे। अब हर सीधी सिलाई में हमने सेम टू सेम ऐसे ही आपने यहाँ पर दो का एक करना है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर हमारी गले की घटाई हमने स्टार्ट कर दी है, ये दो का एक किया, फिर ये एक फंदा उल्टा बनाया, बाकी की ये रो सेम टू सेम वैसे ही डलेगी। इस फंदे को उतार कर ये बटन पट्टी वाले फंदों को हमने सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाना है।
इस तरह से। धागा दूसरी तरफ इसे उतारेंगे, अब इसे सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब क्या करना है हमने, उल्टी तरफ से जो ये दो फंदे हमारे उल्टी तरफ से सीधे चल रहे हैं ना, यहाँ पर उल्टी तरफ से हमने हर एक रो में इन दो फंदों को सीधा ही बनाते जाना है, तभी हमारी सीधी तरफ से बहुत फिनिशिंग से गले की घटाई बनकर आती है, बिल्कुल फिनिशिंग से। तो इसे हमने ऐसे ही बनाना है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि ये हमने पहले बटन पट्टी वाले फंदे बना लिए, फिर धागा दूसरी तरफ ये एक, ये दो फंदे सीधे। अब बाकी के फंदे सेम टू सेम वैसे ही बनाते हुए उल्टी रो कंप्लीट कर लेंगे। अब सीधी तरफ से पहले स्टार्टिंग के तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे बनाने के बाद अब एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे उतारेंगे, इसे उतारेंगे, वापस लेंगे ऐसे सिलाई में, इस तरह से करते हुए जैसे हम बाकी का डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं सेम टू सेम वैसे ही कर लेना है इसे। तो ऐसे ही करते हुए ये रो बनाएंगे हम यहाँ तक। ये वाला लास्ट वाला डिज़ाइन मैं आपको दिखाऊंगी कि आपने कैसे बनाना है। अब यहाँ पर लास्ट वाला ये पार्ट है हमारा, इसमें हमने क्या करना है, ये तीन फंदे सीधे बनाने हैं। ये यहाँ पर हम दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करते हुए जाली डालेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इन फंदों को सेम टू सेम ऐसे ही बना लेंगे। यहाँ पर धागा अपनी तरफ ये दो का एक करेंगे, गले वाली घटाई का इस तरह से। ये फिर से एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करते हुए बाकी की सेम रो ऐसे ही बनानी है। अब यहाँ पर देखिए हमने क्या किया है, आधी डब्बी मैंने यहाँ पर बंद कर दी है और आधी डब्बी ही हमने यहाँ पर चलाई है, क्योंकि यहाँ पर फिर यहाँ पर दो का एक, दो का एक, दो का एक, दो का एक करते हुए जब हम यहाँ तक पहुँचाएंगे तो ये वाली डब्बी ये बंद हो जाएगी। बिल्कुल हमारे यहाँ पर कोई जाली नहीं डालने के लिए ये फंदा नहीं बचेगा, तो यहाँ पर जाली कैसे डालेंगे। तो ऐसे ही करते हुए हमने दो का एक हर सीधी सिलाई में यहाँ पर करते जाना है और इन फंदों को इसी तरह से हम बनाते जाएंगे। तो ये मैं फंदे तब तक बनाऊंगी जब तक यहाँ पर हमारे पास रह ना जाए ट्वेंटी टू या ट्वेंटी फोर फंदे रखूँगी, जितने रखूँगी वो आपके साथ शेयर कर लूँगी, ठीक है, आपको बता दूँगी। लेकिन गले की कटाई हमने सेम टू सेम ऐसी, आप एक बार समझ लीजिए, फिर कमेंट में ना आप बार बार मेरे से ये पूछते हो, कई बार ऐसे बोल देते हैं, देखिए ये कि कंप्लीट घटाई दिखाइए, ये कैसे पॉसिबल है, इतना कैसे मैं बोलूँगी और इतनी देर कैसे मैं वीडियो बनाऊँगी, है ना, ये मुश्किल है ना। लेकिन जैसे मैं आपको समझाती हूँ, अगर आप समझोगे तो बड़े आराम से इसे आप फॉलो कर सकते हो। देखिए जैसे हमने यहाँ पर दो का एक किया, अगली सिलाई में सीधी में फिर से फिर से ये वाला दो का एक, दो का एक, जब हम यहाँ पर दो का एक पर पहुँच गए ना, ये मुझे लगता है तब तक तो ये डब्बी भी कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन डब्बी अगर कंप्लीट भी हो गई तो यहाँ पर आपने दोबारा से जब हमने ये फंदा दो का एक कर दिया तो यहाँ पर जाली नहीं डलेगी हमारी, ठीक है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। फिर ये वाले सारे फंदे कम हो गए, ये फंदे कम हो गए, ऐसे ही हमारे यहाँ तक हम पहुँच जाएंगे। तो जैसे हमने इस पोर्शन की कटाई की है सेम टू सेम इधर भी सेम वैसे ही होगी, ठीक है। ये वाले फंदे तो हमारे बचे ही जाएंगे क्योंकि इतने फंदे तो हमारे नहीं कम होंगे। तो बस इस बात का आपने ध्यान रखना है। ध्यान रखते हुए कंटिन्यू ऐसे ही कटाई डालते जाइए। उल्टी तरफ से आपने दो दो फंदे सीधे ही बनाते जाना है ऐसे। तो मैं ये बना लेती हूँ ये वाली साइड, फिर अगली साइड में मैं आपको दिखाऊंगी। गले और मोढे की कटाई ये बनाकर हमने कंप्लीट कर ली है। यहाँ से मेरे जितने हमने पीछे वाले पल्ले में रखी थी उतनी ही सेम मोढे की कटाई रखनी है और ये गले की कटाई भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और यहाँ पर जो मैंने फंदे रखे हैं, यहाँ पर ट्वेंटी फोर फंदे रखे हैं। ये दस फंदे हमारे बटन पट्टी के अलग से हैं, ट्वेंटी फोर फंदे ये वाले मोढे के रखे हैं हमने, ठीक है। इस ये वाले फंदे और ये वाले बटन पट्टी के फंदे और ये वाले ये टोटल फंदे हमारे थर्टी फोर होंगे। ट्वेंटी फोर फंदे हमने ये डिज़ाइन के रखे हैं और दस फंदे बटन पट्टी वाले। जैसे हमने इस तरफ से बनाया है, देखिए इस तरफ से हमारे गले की शेप कुछ ऐसे बनकर आएगी, इस तरह से दिखाती हूँ मैं आपको ऐसे, ठीक है। देख लीजिए ये वाली घटाई हमारी कुछ इस तरह से डिज़ाइन सेट होता गया, जैसे मैंने आपको बताया था सेम टू सेम वैसे ही इसका बनाया है। जैसे हमने इस तरफ से बनाया है बिल्कुल वैसे ही हमने दूसरी तरफ से बनाना होता है। इस तरफ से भी हमने इसकी लेंथ वगैरह सेम टू सेम उतनी ही बनाकर, जितनी हमने दूसरे पल्ले में रखी है उतनी ही सेम इसमें रखी है। सिर्फ इसमें फ़र्क क्या है, उस तरफ हमने सीधी तरफ से कटाई की थी और इस तरफ हमारी ये मोढे की कटाई उल्टी तरफ से स्टार्ट हुई। तो पहले हमने ये पाँच तीन दो एक की सेम टू सेम वैसे ही अपनी घटाई डाल लेनी है। तो ये भी मैं आपको इस तरफ भी बता देती हूँ कि घटाई कैसे डालनी है। दो का एक कर देंगे ऐसे लेते हुए फंदों को, फिर से ये फंदा ये एक, एक ये, इन दोनों को दो का एक, ये दो बार हो गया, एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे। ये तीन बार फिर से एक फंदा ये, एक ये, इस तरह से उल्टा लेते हुए ये चार बार और ये लास्ट एक पाँच बार। ये हमारी टोटल पाँच फंदों की कटाई कंप्लीट होगी। पाँच फंदों की कटाई करने के बाद पहले ये हमारे जो फंदे हैं उल्टे, हम इन्हें उल्टा बना लेते हैं। ये दो फंदे हमारे सीधे हैं, सीधे सेम टू सेम उसी तरह से ये रो बनाकर हमने कंप्लीट कर लेनी है। इन उल्टे फंदों को सीधी तरफ से भी हमने ऐसे, ये दो फंदे तो हमारे उल्टे हैं जो ये उल्टे ही बनेंगे सीधी तरफ से, और इन फंदों को भी हमने ये तीन फंदे सीधे इस एक फंदे को बिना बुने सेम टू सेम जैसी दूसरी साइड में रखा था इस साइड में भी सेम वैसे ही बनाएँगे। तो ऐसे करते हुए ये पूरी रो बना लेती हूँ, फिर उल्टी तरफ से हम घटाई डालेंगे। अब यहाँ पर हमने अपने तीन फंदों की घटाई डालनी है। तीन फंदों की घटाई डालने के लिए पहले दो फंदों को ऐसे सिलाई में लेंगे। अब पीछे वाले फंदे को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे। ये एक फंदे की होगी, एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे। ये दो फंदों की, फिर से एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे। ये तो टोटल हमारे तीन फंदों की कटाई होगी। अब धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे सीधे, बाकी की सारी रो सेम टू सेम जैसे डाल रहे हैं वैसे ही चलती जाएगी। बस यहाँ पर हमने इस फंदे को सीधी तरफ से नहीं बनाना है, बिना बुने रख लेना है। अब उल्टी तरफ से हमने यहाँ पर अपने दो फंदों की कटाई करनी है। तो बिना बुने हुए फंदे को पहले ऊपर से गिरा देंगे, एक फंदा ये वाला, एक ये वाला, दो का एक कर देंगे। ये टोटल हमारी दो फंदों की कटाई करने के बाद अब बाकी की रो सेम टू सेम अपने डिजाइन के हिसाब से बनाते जाएँगे। अब सिर्फ हमारी एक फंदे की कटाई रह गई है यहाँ पर, तो नेक्स्ट रो में हमने वो भी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, एक फंदे की कटाई, तो पीछे से इस फंदे को ऊपर से गिरा देंगे। ये एक फंदे की कटाई कंप्लीट हो गई और बाकी की सारी रो अपनी डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बनाते जाएँगे। अब सीधी तरफ से हमने अपने गले की कटाई शुरू करनी है, तो हमने ये पूरी रो ऐसे ही बना लेनी है, फिर अपनी गले की कटाई स्टार्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने गले की कटाई स्टार्ट करनी है और यहीं पर हमारा ये लास्ट बटन होल बनेगा, ठीक है। आपने ये लास्ट बटन होल यहाँ पर ज़रूर बना लेना है, नहीं तो ये ऐसे गले की शेप नहीं आएगी हमारी। तो इसके बाद देखिए ये हमने पहले बटन पट्टी के फंदे बना लिए, फिर धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। अब यहीं पर हमने ये फंदे को उल्टा बनाना है इसके साथ, लेकिन यहाँ पर डिज़ाइन में भी हमारी लास्ट रो है, यहाँ पर दो का एक होगा ना, एक फंदा ये वाला, तो मैं तीनों को दो का एक, तीन का एक कर देती हूँ यहीं पर।
तीन का एक ही कर देती हूँ मैं, ठीक है? ऐसे ही। डिज़ाइन का एक फंदा है, एक फंदा ये वाला और एक जो गले वाला है, ऐसे। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब यहाँ पर ये तीन फंदे सीधे धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालेंगे, इस फंदे को सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ़ फिर से जाली डालते हुए ये तीन फंदे सीधे और यहाँ पर हमने ऐसे दो का एक करना है, इस तरह से। देखिए, ये हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट बन गया और यहाँ पर गले की घटाई भी हमने स्टार्ट कर दी है। अब बाकी की सारी रो तो डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही बनेगी और लास्ट में ये हमारा एक डिज़ाइन इसी तरह से चलता जाएगा। अब लास्ट में देखिए यहाँ पर ये दो फंदों पर ही दो का एक होगा हमारे यहाँ पर। बीच में जाली चलती जाएगी, ये सेम टू सेम सारा डिज़ाइन वैसे ही बनता जाएगा हमारा। अब ये उल्टी तरफ़ से रो कंप्लीट कर लीजिए, यहाँ पर आएँगे ना जब बटन पट्टी के फंदे बनाने के बाद फिर आगे दिखाती हूँ आपको। अब फिर से हम सीधी तरफ़ है बटन पट्टी के फंदे बनाने के बाद एक फंदा उल्टा बनाया हमने। अब यहाँ पर फिर से इन दो फंदों को ऐसे एक साथ सिलाई में लेंगे, ये उल्टा फंदा और ये सीधा फंदा, इन दोनों को ऐसे लिया सिलाई में, दो का एक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। दो का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब ये एक, ये दो, ये तीन और ये बीच वाला एक फंदा, ये टोटल चार फंदे हमारे यहाँ पर सीधे आ गए सेम टू सेम। अब यहाँ पर हम जाली नहीं डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर कोई डिज़ाइन नहीं डालेंगे, क्योंकि इन फंदों को दो का एक दो का एक करते हुए यहाँ पर हमने गले वाले फंदे बनाने हैं, बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही जैसे हमने दूसरे पल्ले में बनाए हैं। और धागा अपनी तरफ़ करते हुए यहाँ पर हम जाली डालेंगे, ये ए सॉरी यहाँ पर दो का एक करना है ना, जाली डालेंगे और दो का एक करेंगे इस तरह से। और बाकी की सारी रो तो वैसे ही हमारी डिज़ाइन के अकॉर्डिंग चलती जाएगी। यहाँ पर हमारा दो का एक दो का एक होता जाएगा, जैसे हमने इस साइड में बनाया था ना, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर, यहाँ पर भी हम वैसे ही देखिए, यहाँ पर दो का एक दो का एक करना बताया था मैंने आपको, और यहाँ इधर वाली जाली हमने बंद कर दी थी, सिर्फ इस साइड वाली जाली चलाई थी। जब यहाँ पर ये जाली वाला फंदा भी देखिए दो का एक हो गया ना हमारा, दो का एक होने के बाद फिर इधर वाली जाली भी हमारी बंद हो गई। ऐसे ही आगे आगे हमने बनाते जाना है। जब ये वाली पत्ती आएगी उस पर भी सेम टू सेम इसी तरह से डिजाइन डलेगा, इसी तरह से ये हमारी घटाई देखिए बनती जाएगी। बिल्कुल आसान है इस घटाई को डालना। तो ऐसे ही बिल्कुल हमने इस साइड में भी घटाई डालनी है, जैसे हमने इधर वाली साइड मैंने आपको दिखा भी दिया है, बता भी दिया है। तो ये वाली घटाई भी आप कंप्लीट कर लीजिए।
ये वाली घटाई हमारी कंप्लीट हो गई है। दोनों साइड से हमने ये कटिंग कर दी है। अब नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगी ये तीरे वाले फंदे हमने पीछे वाले पल्ले के साथ कैसे बनाने हैं और ये बटन पट्टी को कैसे ज्वाइंट करना है, क्योंकि मैं बिल्कुल नए तरीके से करती हूँ। यूट्यूब पर अभी किसी ने नहीं बताया है ये वाला तरीका ना, जो वाला मैं यूज़ करती हूँ। जैसे पहले हम ऐसे बटन पट्टी के फंदों को सिर्फ बनाते थे, पीछे वाले पल्ले के साथ सिलाई करके उसे ज्वाइन करते थे, लेकिन अब साथ के साथ ही मैं इसे ज्वाइन करती जाती हूँ। कोई सिलाई नहीं आती है, कुछ नहीं आता है, बिल्कुल सफाई से वो सिल कर आता है। तो चलिए फिर मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में। अगर ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी हो, बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.